हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट 11 वीडियो और पार्ट 11 वीडियो में प्रश्नावली 2D पे है और क्वेश्चन नंबर है 10। कह रहा है यदि बहुपद x का पावर 4 माइनस का 6x cube plus का 16x square minus का 25x plus 10 को एक अन्य बहुपद x square minus two x plus k से भाग दिया जाता है तो शेषफल x plus ए आता है, तो k तथा a ज्ञात कीजिए। हमें क्या करना है, k और a का मान ज्ञात करना है। यहाँ ये k दिया हुआ है और इसमें यहाँ पर a दिया हुआ है, तो इन दोनों का मान निकालना है k और a का। तो यहाँ क्या कह रहा है कि यह एक बहुपद दिया हुआ है जिसमें इस बहुपद से भाग देने पर शेषफल इतना आता है। तो चलिए पहले हम लोग भाग की क्रिया करते हैं। ठीक है, दिया है आपका x का power four minus six x cube plus का सोलह एक्स स्क्वायर माइनस का पच्चीस एक्स प्लस का दस। इसमें किससे भाग करना है जी, एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स प्लस के के द्वारा। कितना बार में ले जाएंगे, एक्स स्क्वायर बार में, क्योंकि हमें पहले टर्म को काटना होगा। तो एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर से इंटू होगा तभी ना एक्स का पावर फोर आएगा। ये सब में गुना करेगा, एक्स स्क्वायर तीनों में गुना करेगा। माइनस का दो एक्स क्यूब और फिर प्लस का के एक्स स्क्वायर, जहां साइन बदलते हैं, माइनस प्लस माइनस, ये कट जाएगा। ये प्लस का दो एक्स क्यूब है, ये माइनस हट चुका है, प्लस का दो एक्स क्यूब है और माइनस का छह एक्स क्यूब है, तो माइनस का चार आ जाएगा ना जी, चार एक्स क्यूब माइनस का। अब देखिए ये प्लस का सोलह एक्स स्क्वायर और माइनस का के एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो इसमें से मैं क्या करता हूं, एक्स स्क्वायर को कॉमन कर लूंगा तो बच जाएगा प्लस का सोलह माइनस के इंटू में एक्स स्क्वायर माइनस का पच्चीस एक्स और प्लस दस। समझा ना मैंने इसे कैसे लिखा है, इसको ध्यान से देखना। यहाँ पे मैं रफ में भी लिखते जाता हूँ, रफ में मैं आपको दिखा देता हूँ। प्लस का सोलह एक्स स्क्वायर था और माइनस का के एक्स स्क्वायर था, तो मैंने इसमें से एक्स स्क्वायर कॉमन कर लिया, तो सोलह माइनस के बच जाएगा ना यहाँ पे, समझ गए। अब देखिए इसको काटना है तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, माइनस का फोर एक्स, तभी ना माइनस फोर एक्स में एक्स स्क्वायर से गुना होगा तो माइनस का फोर एक्स क्यूब हो जाएगा, और माइनस दो एक्स में माइनस का फोर एक्स से गुना होगा तो प्लस का आठ एक्स स्क्वायर और फिर प्लस का प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, माइनस का माइनस का माइनस का फोर के एक्स, देखे ना माइनस चार एक्स में गुना होगा के से तो माइनस का फोर के एक्स आ गया। यहाँ पे देखिए प्लस माइनस प्लस ये कट जाएगा। अब देखिए इसको सिंप्लीफाई करता हूं तो यह जो है आपका वह क्या है, सोलह एक्स स्क्वायर माइनस का के एक्स स्क्वायर और यहाँ क्या है ये माइनस का आठ एक्स स्क्वायर है।
तो इसमें से ये घट जाएगा तो आपका हो जाएगा आठ एक्स स्क्वायर माइनस का के एक्स स्क्वायर, और एक्स स्क्वायर यहाँ से कॉमन कर लेंगे तो बच जाएगा आठ माइनस के इंटू में एक्स स्क्वायर। समझ गया ना? अच्छा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो यहाँ देखिए मैं क्या करता हूँ, एक्स कॉमन कर लेता हूँ। तो देखो यहाँ प्लस का चार के एक्स है, ध्यान से देखना, ये प्लस का चार के एक्स है और ये माइनस का पच्चीस एक्स है। एक्स कॉमन कर लूंगा तो क्या बचेगा, चार के माइनस का पच्चीस, ठीक है, इंटू में एक्स और प्लस दस। अब देखिए इसको काटना है और यहाँ एक्स स्क्वायर है, तो क्या करेंगे, यहाँ गुना करेंगे किससे, आठ माइनस के रखेंगे, आठ माइनस के से इसमें गुना करेंगे तो आ जाएगा आठ माइनस के इंटू में एक्स स्क्वायर, फिर माइनस माइनस दो एक्स में गुना करना है इससे ना, तो आ जाएगा आ जाएगा यहाँ पर दो से अंदर गुना कर देते हैं और माइनस बाहर रहने देते हैं, ठीक है, माइनस को बाहर रहने देते हैं इससे, ठीक है, माइनस को बाहर रहने देते हैं और इस दो से इसमें गुना करते हैं और एक्स भी बाहर लगा देंगे, ठीक है, ये गुना कर रहे हैं इसमें से, तो आठ दूना सोलह और फिर आपका माइनस का दो के, ठीक है, आठ दूना सोलह और माइनस का दो के, और फिर यहाँ पर देखिए आठ माइनस के में के से गुना होगा तो क्या आएगा, प्लस का आ जाएगा आठ के माइनस का के स्क्वायर। समझ में आया ना कैसे मैंने इसमें क्या किया, तीनों से गुना कर दिया, साइन बदलते हैं, माइनस प्लस माइनस प्लस, ये कट जाएगा। इसको अब सिंप्लीफाई करना होगा, क्या क्या है, तो ऊपर आप इंटू करके लिखो ना, फोर के एक्स माइनस का पच्चीस एक्स। अब देखो यहाँ पे ये साइन बदल चुका है, माइनस हट चुका है, यहाँ प्लस में आ गया है, गुना करके खाली लिख दो, प्लस का सोलह एक्स और माइनस का दो के एक्स, इसमें से इसको घटा देंगे तो आ जाएगा यहाँ पर दो के एक्स और माइनस का यहाँ पे कितना आ जाएगा नाइन एक्स, ये ना हो जाएगा। इसमें से इसको घटा लेंगे, ये माइनस का ये प्लस का है ना जी। चलिए तो अब इसमें से आप कॉमन कर लो एक्स को, तो टू के माइनस का नौ इंटू एक्स, तो क्या बच जाएगा यहाँ पे टू के माइनस का नाइन इंटू में एक्स। अब देखो फिर यहाँ पे क्या बच जाएगा, तो इसको सजा के लिख लेते हैं, प्लस का के स्क्वायर माइनस का आठ के और प्लस का दस, ये आपका क्या हुआ, शेषफल आ गया, समझे ना। चूंकि क्वेश्चन के अनुसार आपका शेषफल एक्स प्लस ए है, तो यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि शेषफल जो है शेषफल वह x प्लस ए दिया हुआ है ना, तो मैं इस शेषफल की जगह ये भी तो यूज कर सकता हूं ना, two k minus nine into x और प्लस में के स्क्वायर माइनस का आठ के प्लस का दस बराबर में x प्लस ए, समझे ना। यहाँ पे अब करेंगे क्या, x के गुणांकों को अलग अलग कर देंगे और कांस्टेंट को अलग अलग कर देंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे x के गुणांकों गुणांकों तथा अचरों अचर में तुलना करने पर। तो देखिए x के गुणांक में x के गुणांक में तुलना करिएगा तो यहाँ देखिए, यहाँ x का गुणांक है टू के माइनस नाइन, अगर x का गुणांक कुछ नहीं तो यहाँ वन है, चलिए इंटू में वन है ना x के साथ, ये जाके उधर जुड़ेगा तो टू के बराबर में दस, यानी के बराबर में दस बट्टा दो कट के पांच आ जाएगा, यानी के का मान कितना आ गया, पांच आ गया। अब इसके बाद अचर को इक्वेट करते हैं, यानी कि ए किसके बराबर हो जाएगा, के स्क्वायर माइनस का आठ के प्लस दस के, तो के के जगह क्या रख देना है, यहाँ पे हमें पांच रखना है, के का मान पांच आया है प्लस का, समझ रहे ना, सॉरी मैंने गलती से माइनस लिख दिया था। चलिए तो ये दो पांच दस पांच आ गया के का मान। अब ये पांच यहाँ पे रख दूंगा, पांच का स्क्वायर माइनस का आठ गुना पांच और प्लस का दस, पांच का स्क्वायर पच्चीस, आठ पंद्रह चालीस और पांच दूना ये सॉरी दस है, तो ये देखो ये आपका पैंतीस में से आपका चालीस जाएगा, ए का वैल्यू कितना आ गया, माइनस का फाइव आ गया, तो ए का माइनस फाइव और के का वैल्यू पांच आ गया, समझ गए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए ग्यारह नंबर, यहाँ पे एक बहुपद दिया है, इसके अन्य सभी शून्यक ज्ञात कीजिए। यदि इसके दो शून्यक यहाँ पे दिए हैं तो दो को शून्यक दिया है और बाकी दो शून्यक हमें ज्ञात करना है, समझ रहे हैं ना बात को। तो जब यहाँ पे हमारे पास दो शून्यक दिए हैं और यहाँ देख रहे हैं घात में आपका चार है, यहाँ घात इसका क्या है, इस बहुपद का चार है, तो इसके अधिक से अधिक चार शून्यक होंगे, तो दो गो दिया है और हमें दो गो और निकालना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ बहुपद मान लेते हैं पी एक्स इसको, ठीक है, बराबर में तीन एक्स का पावर चार प्लस का छह एक्स क्यूब माइनस का दो एक्स स्क्वायर माइनस का दस एक्स माइनस का पांच, ठीक है। तो यहाँ पे दो शून्य यानी एक्स बराबर में एक दिया है रूट पांच बट्टा तीन और दूसरा दिया हुआ है माइनस का रूट पांच बट्टा तीन, तो ये प्लस वाले को इधर लेके आते हैं, तो x माइनस रूट पांच बट्टा तीन बराबर में जीरो, यहाँ इस इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा बराबर में जीरो, इन दोनों को इंटू कर देते हैं, यानी x माइनस रूट पांच बट्टा तीन और गुना में x प्लस रूट पांच बट्टा तीन। देखो एक बार प्लस में एक बार माइनस में तो फॉर्मूला लग जाएगा a square minus b square का, तो यहाँ स्क्वायर से रूट हट जाएगा, यानी एक्स स्क्वायर माइनस का पांच बट्टा तीन बराबर में जीरो।
समझे ना बात को? अब इसको एलसीएम लेके सिंप्लीफाई कर लेते हैं। एलसीएम होगा तीन, तीन एक्स स्क्वायर माइनस पांच बराबर जीरो, ये जाके उधर गुना करेगा तीन एक्स स्क्वायर माइनस पांच बराबर में जीरो हो जाएगा, ये जाके उधर गुना करेगा तो जीरो हो जाएगा। अब करना क्या होगा कि इस थ्री एक्स स्क्वायर माइनस पांच द्वारा दिए हुए बहुपद में भाग करेंगे। थ्री एक्स का पावर फोर प्लस का छह एक्स क्यूब माइनस का दो एक्स स्क्वायर माइनस का दस एक्स माइनस पांच में भाग करेंगे। आप कहोगे कि भाग क्यों करें, एक्चुअल में यह क्या होगा, अब यह एक गुणनखंड होगा ना इस बहुपद का, तो जब गुणनखंड होगा तो इसमें भाग करेंगे तो शेषफल हमें जीरो प्राप्त हो जाएगा, और जो भाजक जो भागफल होगा ना, अब उस भागफल का फिर से गुणनखंड कर देंगे तो हमें बाकी शून्यक प्राप्त हो जाएंगे। ठीक है, जो आपका भागफल होगा उसका। तो चलिए भाग का क्रिया करते हैं। यहाँ पे कितना बार में ले जाएंगे, एक्स स्क्वायर बार में, एक्स स्क्वायर में इनसे गुना करेंगे तो आ जाएगा ना थ्री एक्स का पावर फोर, इस माइनस पांच से गुना करेंगे एक्स स्क्वायर में तो माइनस का पांच एक्स स्क्वायर, साइन बदलते हैं माइनस प्लस, ये कट गया, छह एक्स क्यूब, यहाँ देखो प्लस का फाइव एक्स स्क्वायर है माइनस का टू एक्स, तो प्लस का कितना बचेगा तीन एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स माइनस का दस एक्स और माइनस का पांच। कितना बार में ले जाएंगे, तो यहाँ ले जाएंगे प्लस के दो एक्स बार में। अब इस दो एक्स में इन दोनों से गुणा करते हैं तो तीन गुना छह एक्स क्यूब और माइनस का दस एक्स, साइन बदलते हैं माइनस प्लस, ये कट जाएगा दोनों, बचेगा three x square minus five. कितना बार में ले जाएंगे, एक बार में जाएगा ना जी, एक बार में गुना करेंगे तो यही आ जाएगा three x square minus five minus plus, ये कट जाएगा, शेषफल आ गया जीरो। तो अब ये जो भाग शेष आपका जो भागफल है ना, इसी के बराबर में जीरो रख देंगे ना तो हमें बाकी दो शून्यक प्राप्त हो जाएंगे, चार शून्यक होंगे क्योंकि चार घात वाला बहुपद है। या देखिए, या तो आप सीधे क्या करो कि इस भागफल के बराबर में जीरो रख दो अन्य शून्यक निकालने के लिए, और यहाँ से गुणनखंड कर दो, ठीक है, यहाँ से आप गुणनखंड कर दो तो काम हो जाएगा। एक और तरीका है मैं बताता हूं उसको भी। यहाँ पे x कॉमन करेंगे x प्लस वन बचेगा, यहाँ पे वन कॉमन करेंगे x प्लस वन बचेगा, दोनों ब्रैकेट में सेम है, x प्लस वन को बाहर निकाल दो, यहाँ पे x बच जाएगा और यहाँ पे वन बच जाएगा, अलग अलग कर देंगे, यहाँ से शून्यक निकल जाएंगे, x प्लस वन बराबर में जीरो और यहाँ से भी x प्लस वन बराबर में जीरो, तो अन्य दो शून्यक माइनस वन माइनस वन हो गया, समझ गए। दूसरा तरीका क्या है, तो हम लोग यहाँ पे पहले लिखेंगे कि भाज्य बराबर में यानी थ्री एक्स का पावर फोर प्लस छह एक्स क्यूब माइनस का दो एक्स स्क्वायर माइनस का दस एक्स माइनस पांच बराबर में भाजक गुना भागफल प्लस में शेषफल, यानी कि थ्री एक्स का power two minus five into में x square plus two x plus one और प्लस में जीरो, समझ गए ना। अब देखिए इसके बाद क्या करेंगे, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव, समझ रहे ना बात को, इंटू में बच जाएगा आपका x square plus two x plus one, ये आपका जीरो हो गया, जीरो से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, तो मैं यहाँ पर इसके साथ क्या कर देता हूँ, इसको क्या कर देता हूँ, इसको वैसे ही रखता हूँ, इसे तो मैंने शून्य को पहले ही शुरू में आपके क्वेश्चन में ही दिया है, इसको ऐसे ही रखता हूँ, इसका गुणनखंड कर लेता हूँ। तो इसका गुणनखंड करोगे तो यही ना आएगा, इसी को मैं डायरेक्ट यहाँ लिख देता हूँ एक्स प्लस वन इंटू में एक्स प्लस वन। आप थोड़ा दो स्टेप बढ़ाओगे, मैंने सीधे यही लिख दिया, गुणनखंड करने पे यही आएगा। अब इसके बाद चूंकि हमें शून्य निकालना है तो हमें क्या करना होगा, इसके बराबर में जीरो रख देना होगा, इन सबके बराबर में क्या कर देंगे, जीरो रख देंगे, इस बहुपद के बराबर में जीरो रख देंगे, ठीक है। अब अलग अलग कर देंगे यहाँ से, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव बराबर जीरो, एक्स प्लस वन बराबर में जीरो, एक्स प्लस वन बराबर में जीरो। तो यहाँ से थ्री एक्स स्क्वायर बराबर में पांच, एक्स स्क्वायर बराबर में पांच बटा तीन और स्क्वायर जाएगा रूट में तो प्लस माइनस भी लग जाएगा। तो ये दो शून्यक तो दिए हुए हैं आपके क्वेश्चन में ही, यहाँ से दो और शून्यक निकल गए। या तो आप सीधे जो आपका भागफल था उसके बराबर में जीरो रख के निकाल देना, यहाँ जो भागफल है, या फिर ये प्रक्रिया आपको अपनानी पड़ेगी। तो जो आपको सरल लगे उसी का प्रयोग करना। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, ये इस बहुपद के दो शून्यक यहाँ पे दिए हैं तो अन्य शून्यक यानी कि अन्य दो शून्यक और होंगे उनको निकालना है। तो इस बहुपद को मैं पी एक्स मान लेता हूँ, क्या दिया है, एक्स का पावर चार माइनस का छह एक्स क्यूब माइनस का छब्बीस एक्स स्क्वायर प्लस का एक सौ अड़तीस एक्स और माइनस का पैंतीस, ये ना दिया हुआ है। तो यहाँ x के दो शून्य, यहाँ पे यहाँ x का मान दो को दिया है, एक है दो प्लस रूट तीन और एक हो जाएगा दो माइनस का रूट तीन, समझे ना। यहाँ पे हमारे पास क्या दिया है, दो शून्यक दिए गए हैं बहुपद के, ठीक है। तो अभी बाकी दो और शून्यक इसके जो होंगे वो हमें निकालने हैं। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, इनको इधर ले आते हैं, तो माइनस का दो माइनस का रूट तीन हो जाएगा, इसको इधर लेके आते हैं तो माइनस का दो प्लस का रूट तीन हो जाएगा बराबर में जीरो। तो यहां से यहां देखो, इसको देखो, ठीक है, देखो ये और ये बीच में माइनस है और यहाँ पे एक बार प्लस है, तो एक बार प्लस में माइनस में इंटू कर देते हैं पहले, x minus two minus root three और इंटू में x minus two plus root three, इन दोनों को गुना कर रहे हैं। तो देख रहे हैं हम लोग क्या कि एक बार यही यही टर्म देख लो, बीच में प्लस है और यहाँ पे बीच में क्या है माइनस है, तो यहाँ पे क्या कर देंगे x minus टू का होल स्क्वायर और माइनस का रूट थ्री का स्क्वायर, समझ गया ना, a square minus b square का फॉर्मूला लगा दिया। तो इसको सॉल्व करते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस का टू इंटू में एक्स इंटू में टू और प्लस में टू का स्क्वायर, ये माइनस का थ्री हो जाएगा।
एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स और यहाँ दो का स्क्वायर चार, चार में से तीन गया आपका एक आ जाएगा बराबर में जीरो। तो यह जो है दिए हुए बहुपद का एक गुणनखंड हो जाएगा। अब उसमें भाग करेंगे, ठीक है, जो बहुपद दिया उसमें भाग करेंगे किसके द्वारा, एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स प्लस वन द्वारा दिए हुए बहुपद यानी कि एक्स का पावर फोर माइनस का छह एक्स क्यूब माइनस का छब्बीस एक्स स्क्वायर प्लस का एक सौ अड़तीस एक्स और माइनस के पैंतीस में भाग करेंगे। चलिए अब ले जाते हैं, भाग करके देखते हैं क्या आता है। कितना बार में ले जाएंगे, एक्स स्क्वायर बार में ले जाएंगे, इसमें इससे इंटू करेंगे तो एक्स का पावर फोर माइनस का फोर एक्स क्यूब और प्लस का एक्स स्क्वायर, साइन बदलते हैं, माइनस प्लस माइनस, ये आपका कट जाएगा। ये देखो ये प्लस का फोर एक्स क्यूब है, यहाँ माइनस का छह एक्स क्यूब है, तो माइनस का दो एक्स क्यूब आ जाएगा ना जी, ये दोनों माइनस का है तो जुड़ जाएगा सत्ताईस एक्स स्क्वायर प्लस का एक सौ अड़तीस एक्स और माइनस का पैंतीस। चलिए अब कितना बार में ले जाएंगे, तो यहाँ ले जाएंगे माइनस के दो एक्स से, माइनस के दो एक्स में इससे गुना करते हैं तो आ जाएगा माइनस का दो एक्स क्यूब और चार दूना आठ हो जाएगा, प्लस का आठ एक्स स्क्वायर और माइनस का दो एक्स, साइन बदलते हैं यहाँ पर, प्लस माइनस प्लस, ठीक है, ये आपका कट जाएगा। ये दोनों माइनस का तो जुड़ जाएगा, दोनों माइनस का हो गया ना, ये साइन हट गया, तो दोनों को जोड़ेंगे तो माइनस का पैंतीस एक्स स्क्वायर, ये देखो ये प्लस का है वो भी प्लस का, तो दोनों को जोड़ देते हैं एक सौ चालीस एक्स और माइनस का पैंतीस। कितना बार में ले जाएंगे यहाँ पर, तो माइनस के पैंतीस बार में, तो माइनस पैंतीस एक्स स्क्वायर प्लस का एक सौ चालीस एक्स और माइनस का पैंतीस, साइन बदलते हैं, प्लस माइनस प्लस, ये कट गया, शेषफल जीरो आ गया, और शेषफल जीरो आ गया। अब जो भागफल होगा ना उसी के बराबर में जीरो रख दो, अन्य दो शून्य निकल जाएंगे, ठीक है। या जो दूसरा तरीका मैंने बताया था, भाज्य बराबर भाजक गुना भागफल और प्लस में शेषफल, ये भी विधि आप अपनाई अपना सकते हो, समझ गए ना, कोई दिक्कत नहीं है, इसका गुणनखंड भी करने पे आपका काम हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं माइनस का सात एक्स प्लस का पांच एक्स माइनस का पैंतीस बराबर में जीरो। एक्स कॉमन करेंगे एक्स माइनस सात और यहाँ प्लस है तो प्लस पांच कॉमन कर लेंगे एक्स माइनस सात, एक्स माइनस सात को बाहर निकाल दो तो यहाँ एक्स बच जाएगा और यहाँ पे प्लस का पांच बच जाएगा। अलग अलग कर दो, एक्स माइनस सात बराबर जीरो, एक्स प्लस पांच बराबर जीरो, तो यहाँ से एक्स बराबर में सात और एक्स बराबर में यहाँ से माइनस पांच। तो जो अन्य शून्यक थे वो अन्य शून्यक क्या हो गए, तो अन्य शून्यक यहाँ पे एक हो गया माइनस का पांच और दूसरा हो गया सात, और बाकी दो तो क्वेश्चन में ही दिए थे। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, कह रहा है त्रिघात बहुपद दिया है यहाँ पे, एक्स क्यूब माइनस तीन रूट पांच एक्स स्क्वायर प्लस का तेरह एक्स माइनस का तीन रूट पांच का एक गुणनखंड एक्स माइनस रूट पांच दिया है, तो इस बहुपद के सभी शून्य ज्ञात कीजिए। तो देखिए ना, एक गुणनखंड पहले से दिया तो इसके द्वारा पहले इसमें भाग करते हैं, एक्स माइनस रूट पांच में भाग करेंगे, किसके, इससे, इसके द्वारा किसमें भाग करेंगे, x cube minus three root five x square plus का तेरह एक्स माइनस का तीन रूट पांच में कितना बार में ले जाएंगे, एक्स स्क्वायर बार में गुना करते हैं तो एक्स क्यूब माइनस का रूट पांच एक्स स्क्वायर हो जाएगा। साइन बदलते हैं, माइनस प्लस कट जाएगा, ये प्लस का रूट पांच एक्स स्क्वायर और ये माइनस का तीन रूट पांच एक्स स्क्वायर, तो माइनस का दो रूट पांच एक्स स्क्वायर बचेगा, प्लस का तेरह एक्स और माइनस का तीन रूट पांच। अब देखिए कितना बार में ले जाएंगे जी, तो माइनस का दो रूट पांच एक्स से गुना करेंगे एक्स में, तो आ जाएगा माइनस का दो रूट पांच एक्स स्क्वायर और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना, इसमें गुना होगा तो प्लस कितना आ जाएगा जी, तो रूट पांच में रूट पांच से गुना होगा पांच और पांच दूना हो जाएगा दस। ठीक है, चलिए साइन बदलते हैं यहाँ पर, प्लस यहाँ माइनस, ये कट जाएगा, ये देखो प्लस का दस है, ये प्लस का माइनस का दस हो जाएगा, ये साइन बदला तो, और ये प्लस का तेरह है तो प्लस का तीन एक्स आ जाएगा, ये प्लस का तेरह है, ये साइन बदल के माइनस का दस एक्स हो गया, ये हटा साइन, ये आ गया तो तीन एक्स और माइनस का तीन रूट पांच कितना बार में ले जाएंगे, तो अब जाएगा ये आपके तीन बार में। अब तीन से इसे गुना करते हैं तो आपका तीन एक्स और माइनस का तीन रूट पांच, साइन बदल जाएगा, माइनस प्लस कट गया, शेषफल जीरो आ गया। तो अब हम लोग लिख सकते हैं कि भाज्य बराबर में यानी एक्स क्यूब माइनस तीन रूट पांच एक्स स्क्वायर प्लस का तेरह एक्स माइनस तीन रूट पांच बराबर में भाजक यानी x minus root five into में भागफल यानी एक्स स्क्वायर माइनस दो रूट पांच एक्स प्लस का तीन और प्लस में जो शेषफल है वो जीरो। समझ गए। चलिए अब इसके बाद इसको हम लोग जीरो से जोड़ने या घटाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। X minus root five into में एक्स स्क्वायर माइनस दो रूट पांच एक्स प्लस में तीन। अब चूंकि हमें इसके शून्यक निकालना है इसलिए हम लोग क्या करेंगे, x minus root five into में एक्स स्क्वायर माइनस का दो रूट पांच एक्स प्लस तीन बराबर में जीरो कर लेंगे। समझ गए ना, क्योंकि हमें यहाँ पे इसका शेषफल ज्ञात करना है, सॉरी शेषफल बोल रहा हूँ, मुझे शून्यक निकालने हैं, शून्यक निकालना है जी, सभी शून्य ज्ञात करना है, तो मैं अलग अलग कर देता हूँ। x minus root पांच बराबर में जीरो और एक्स स्क्वायर माइनस दो रूट पांच एक्स प्लस तीन बराबर में जीरो। यहाँ से x बराबर में रूट पांच, यहाँ हमें क्या करना होगा, तो द्विघात सूत्र लगाना होगा। द्विघात सूत्र होता क्या है, ये हम लोग Class 10th के ही फोर्थ चैप्टर में जानेंगे। अगर आपका बहुपद a x square plus b x plus c इस रूप में दिया हो, है ना, और ये बराबर में जीरो, यानी कि यह एक समीकरण बन गया, यानी कि बहुपद के रूप में एक द्विघात समीकरण हुआ। ठीक है, तो ये द्विघात समीकरण इस रूप में दिया हो तो x बराबर फॉर्मूला होता है minus b plus minus root under b square minus four a c और बटा में टू। यही अब हम लोग यहाँ लगाने वाले हैं। तो x बराबर में माइनस बी की जगह पे आ जाएगा माइनस का दो रूट पांच है, दो रूट पांच आ जाएगा, plus minus root under b square यानी कि माइनस का दो रूट पांच का स्क्वायर, फिर माइनस का फोर, ए के जगह एक्स स्क्वायर का गुणांक यहाँ वन है, और c के जगह पे यहाँ पे कितना है, तीन है, बटा में टू, ए के जगह यहाँ वन है, एक्स स्क्वायर का गुणांक वन ही ना है जी, यहाँ पे देख रहे हैं ना। चलिए आगे सॉल्व कर देते हैं इसको। X बराबर में यहाँ पे प्लस का दो रूट पांच हो जाएगा, प्लस माइनस अंदर देखिए क्या होता है, रूट पांच का स्क्वायर पांच और दो का स्क्वायर चार, चार पंजे बीस और ये माइनस का बारह बटा में दो, दो रूट पांच प्लस माइनस यहाँ रूट आठ आएगा और बटा में दो, तो रूट आठ को हम लोग दो रूट दो लिख सकते हैं। तो x बराबर में दो रूट पांच प्लस माइनस दो रूट दो बटा में दो, दो कॉमन कर लेते हैं, तो x बराबर दो कॉमन होगा तो रूट पांच प्लस माइनस रूट दो बटा में दो, इस दो से दो ये काट देंगे, यानी x बराबर में यहां से आ गया रूट पांच प्लस माइनस रूट दो। इसलिए बहुपद के सभी शून्यक, बहुपद के सभी शून्यक, सभी शून्यक कौन कौन से होंगे, तो एक तो आपका रूट पांच ऊपर हम लोग निकाल चुके हैं यहाँ पे, फिर उसके बाद दूसरा है रूट पांच प्लस रूट दो और तीसरा हो जाएगा रूट पांच माइनस रूट दो। देख रहे हैं ना, ये प्लस माइनस वाला दो है यहाँ पे, तो ये आपके तीन शून्यक थे, हमने तीनों निकाल दिए। तो देख रहे हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर चल रहा है। इस वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में आगे क्वेश्चन को देखेंगे। हमारे तीन चैनल है, आप तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। पहला है आपका PATH FINDER CLASSES Chapra, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ PATH FINDER CLASSES Chapra. दूसरा है आपका Bharati Bhawan Ravikant sir, Bharati Bhawan Ravikant sir, Ravikant sir, ठीक है। और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से, रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे संबंधित नोट्स के लिए गूगल पे जाके सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in, Ravikant sir dot in, और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं।